नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ब्रेकिंग इंडिया में पाकिस्तान को अपने जाल में फसाने के लिए चीन कुछ-कुछ दिन में लॉलीपॉप देता रहता है कभी पैसों के रूप में तो कभी आतंकी पाकिस्तान को दुनिया से बचाने के रूप में रोटी और बोटी के लिए पाकिस्तान को चीन ने इस बार नया लॉलीपॉप दिया है चेनी विदेशी प्रवक्ता ल्यू काउंग ने एक बयान में कहा था पाकिस्तान ने आतंगबाद के खिलाव सक्त कदम उठाएं और अंतर राश्टी समुदाय को इसकी तारीफ करनी चा पाकिस्तान पर अंतर राश्टी दबाव बरता ही जा रहा है लेकिन पाकिस्तान से व्यापार के चलते चीन पाकिस्तान के प्रेम में इतना अंदा हो गया है कि उसे पाकिस्तान की असली नियस समझी में नहीं आ रही और वह यह नहीं समझ रहा कि पाकिस्तान आतंगबादि लियू कॉंग ने कहा पाकिस्तान अंतर राष्टी आतंगबाद निरोधी अभ्यान का महत्पूर इस्सा है आतंगबाद के खिलाफ उतने पहले भी महत्पूर कारवाई की है लेकिन ताजा दिशा निर्देश से उतकी संगी और प्रांती एजन्सियों को नई ताकत में लेगी और वे जादा प्रभावी कारवाई कर पाएंगे इस कारवाई में चीन उसे पूरा सहयोग भी करेगा तो सुना आपने किस तरह से चीन पाकिस्तान के इस कदम से फूला नहीं समा रहा उसे लगता है इस कदम के बाद पाकिस्तान में आतंग और आतंगवादियों का सफाया हो जाएगा आपको बता दे सअध्यूक्तरासंग ने पाकिस्तान को अतंगवादियों के खिलाब डिएक्शन लेने के लिए कई सारे दिशा निळेश दिये थे अब पकिस्तान ने कुछ दिशानिट्स देशों को पालन करने का नाटक किया है वैसे आपको बता दे इस बार चीनी प्रवक्ता ने कुर्बानी की भी एक नई परिभाशा दी चीन के मताबिक आतंगवादियों को पना देने वाले पाकिस्तान ने कई सारी कुर्बानिया भी दी लियू कांग ने कहा अ आतंगवादियों को पना देने वाले पाकिस्तान में कौन सी कुर्बानिया दी दश्कों से पाकिस्तान भारत में आतंग फैल आ रहा है लेकिन लगता है चीन को इस बात का एसास नहीं है इतना तो साफ है कि पाकिस्तान कितना भी डोंग कर ले कितनी भी जूटी कारवाई क लेकिन इस बात में कोई दो राय नहीं की, पाकिस्तान में आतंकियों को पना दी जाती है, आपको खबर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने विचार कमेट में साजा करें, और चैनल को सब्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूले, धन्यवाद.